हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड पिछले वीडियोस में अपन ने कंडीशंस के बारे में देखा है, लाइक if को आप अलग-अलग तरीके से कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे कंडीशंस मैच करवा सकते हो, राइट। पर आपने एक चीज़ देखी है कि हमेशा वो कंडीशन जब एक ट्रू कंडीशन हो रही थी ना, तभी ही अपन उसको एग्जीक्यूट करवा रहे थे इफ ब्लॉक को। बट कभी-कभी आपके सामने ऐसे सिनेरियोज भी आ सकते हैं जब कंडीशन फॉल्स होगी तो आपको वो ब्लॉक जो है, इफ ब्लॉक है, उसको एग्जीक्यूट करवाना है। तो वो चीज़ आप कैसे करवा सकते हैं, तो वो जो चीज़ है वो अपन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फाइल बना लेता हूँ एंड मैं अपना कोई पुराना कोड ही कॉपी कर लेता हूँ, स्ट्रिंग कंपैरिजन वाला, ठीक है। तो ज़्यादा बड़ा कोड नहीं है, छोटा सा कोड है। एंड मैं यहाँ पे कंपैरिजन करवा रहा हूँ other name equal equal to. तो जब अदर नेम एंड नेम की वैल्यू इक्वल होगी तो ये इफ कंडीशन एग्जीक्यूट होगा। चलिए देख लेते हैं। पहले तो मैं जो फाइल है उसको परमिशन दे देता हूँ। बोथ आर सेम, दोनों सेम है तो ये इफ चल रहा है। अब आपको क्या करना है कि ये दोनों सेम नहीं हो, या फिर यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन जो आपने लिखा है ना, इसकी वैल्यू जब फॉल्स आए ना तो ही आपको इफ स्टेटमेंट जो है या इफ का जो ब्लॉक है वो, वो एग्जीक्यूट करवाना है, राइट। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, यहाँ पे एक नॉट ऑपरेटर लगा देना है। ये जो एक्सक्लेमेटरी या विस्मय या बोधक चिन्ह जिसको बोलते हैं हिंदी में, आपको ये लगा देना है। एंड अब आप देखो आउटपुट ही नहीं आया, तो क्या हुआ, ये जो एक्सप्रेशन है ये सिंपली क्या करता है, ये अगर आउटपुट ट्रू आया तो उसको ये फॉल्स कर देगा, फॉल्स आया तो उसको ये ट्रू कर देगा, मतलब उल्टा कर देगा एकदम। तो ये जो आपने लिखा है इसको, ये दोनों सेम है स्ट्रिंग, राइट, तो इसने उल्टा कर दिया सिंपली। मतलब क्या, ये कंडीशन जो थी ये ट्रू रिटर्न कर रही थी, बट इसके आते इसने ट्रू को कर दिया फॉल्स, और इसलिए ये जो बोथ आर सेम है ये ये प्रिंट नहीं होगा, जो इफ ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट नहीं होगा। अभी क्या करता हूँ मैं यहाँ पे नॉट इक्वल टू लगा देता हूँ, तो, तो अदर नेम एंड नेम दोनों इक्वल है, राइट। तो ये जो कंडीशन है ये क्या रिटर्न करेगी, ये रिटर्न करेगी फॉल्स, एंड फॉल्स को ये कर देगा ट्रू। चलिए देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ऐसे ये सिंपल सा ये कर सकते हैं। या फिर आप यूं मान के चलिए, मैंने यहाँ पे डबल इक्वल टू साइन लगा रखा है, गौरव एंड सौरव मैंने कर दिया। तो अभी यहाँ पे देखिए अदर नेम एंड नेम ये दोनों अलग अलग नेम है, राइट। तो ये जो रिटर्न करेगा ये रिटर्न करेगा फॉल्स, और फॉल्स को ये जो है ये कर देगा ट्रू। तो ये देखिए बोथ आर सेम, वापस सेम वही आउटपुट आया है, क्लियर। तो ऐसे आप नॉट भी यूज कर सकते हैं इफ के अंदर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में अपन देखेंगे अपन कैसे एंड यूज कर सकते हैं। लाइक सपोज आपके पास यहाँ पे आप केवल एक एक्सप्रेशन चेक कर रहे हो, आपको मल्टीपल एक्सप्रेशंस अगर चेक करने रहे तो आप वो चीज़ कैसे चेक करोगे, राइट। तो ये जो चीज़ है ये कैसे करेंगे, ये जो चीज़ है ये अपन देखने वाले हैं अगले वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।